नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं आपड़ो राजस्थान और मैं हूं आपके साथ मनीष शर्मा। बुलेटिन की शुरुआत में बात करते हैं सबसे पहले बड़े और विवादित बयान की। सीकर के दातारामगढ़ विधायक वीरेंद्र चौधरी ने सीडीएस बिपिन रावत की शहादत पर सवाल खड़े किए। रेटा गांव में शहीद की प्रतिमा अनावरण कार्यक्रम में बोलते हुए उन्होंने एक विवादित बयान दिया। वीरेंद्र चौधरी ने कहा कि जब भी चुनाव होते हैं राष्ट्रवाद का उबाल लाने के लिए ऐसी घटनाएं होती हैं। उन्होंने पुलवामा हमले का जिक्र करते हुए कहा कि एक गाड़ी सारे सुरक्षा चक्र तोड़ते हुए फौजियों की गाड़ी से टकराई, हमारे चवालीस जवान शहीद हुए और मोदी जी प्रचंड बहुमत से चुनाव जीत गए। बिहार चुनाव आए तो चीन के वो फौजी जो कद काठी में हमारे जवान से छोटे और कमजोर हैं, उन्होंने हमारे अट्ठारह जवानों को मार दिया। अब यू पी और उत्तराखंड के चुनाव हैं तो सीडीएस बिपिन रावत का निधन हो गया। अजीब संयोग है। दातारामगढ़ विधायक ने कहा कि जब भी देश में चुनाव होता है ऐसे हमले होते हैं, देश में देशभक्ति का माहौल बनता है और इसका फायदा बीजेपी उठाती है।
फौजी भाई शहादत से पीछे नहीं हटता, लेकिन उसकी शहादत जो है, उसकी शहादत जब भी हो तो दुश्मन के बॉर्डर पे दुश्मन से लड़ते हुए छाती पे गोली खा के अगर वो शहीद हो तो हमें गर्व महसूस होता है। लेकिन हमारा फौजी और आज का जो सिपाही है वो राजनीतिक षड्यंत्र का एक राजनीतिक फायदे के लिए अगर वो शहीद होता है तो वहां हमारे मन में ठेस पैदा होती है। लेकिन अजीब संयोग हुआ, पुलवामा में एक हमला हुआ, एक हाईवे जिसमें मिलिट्री की गेनवाई जा रही है, उस पर एक गाड़ी सारे सुरक्षा चक्कर तोड़ते हुए आती है और उस पर हमारे चौवालीस चिताएं शहीद चिताएं जलती है इस हिंदुस्तान के हर कोने कोने में। उसके बाद में नतीजा एक जिस सरकार के बारे में सोचा जा रहा था, लेकिन राष्ट्रभक्ति की जो भावना हमारे आम हिंदुस्तान के अंदर जगी और जो सरकार एकदम निकम्मी थी वो एक बहुत बड़े प्रचंड बहुमत के दोबारा साथ वापस आई। बहुत सारे उदाहरण है। बिहार चुनाव में देख लो, बिहार रेजिमेंट के अठारह शहीद हुए चुनाव से पहले, ना उन्हें गोली लगी। चाइना का फौजी है, शारीरिक रूप से गठन में छोटा होता है हिंदुस्तान के फौजी के मुकाबले, उनको धक्का देके नदी में गिरा देके और वो शहीद हो गए। अभी बिपिन जी रावत का चुनाव आने वाले हैं उत्तराखंड और यू पी के, पता नहीं अजीब संयोग है ये। इसलिए हमारी तो यही है कि हमारी इस भूमि को शहादत मिले तो एक अच्छे कर्म से मिले, एक षड्यंत्र के रूप में हमें स्वागत नहीं मिले।
दातारामगढ़ विधायक वीरेंद्र चौधरी के बयान पर अब विवाद बढ़ रहा है, तो उन्होंने सफाई दिया, वो आप सुनिए सफाई में क्या कुछ कहा उन्होंने।
देश का जहाँ मामला होगा, उसकी हित की बात होगी, तो चाहे कोई पार्टी हो, किसी पार्टी में हो, हम उसके साथ खड़े होंगे, राष्ट्र के साथ खड़े होंगे। तो मैंने क्या कहाँ गलत बोला है? मीडिया छाप रही है, मुझे बार बार चैनल वाले फ़ोन कर रहे हैं, मैंने क्या गलत बोला? मैंने एक बोला, ये अजीब तीन सहयोग क्यों है? ये मैक्सिमम विपिन रावत से जोड़ रहे हैं। क्या हाई सिक्योरिटी विपिन रावत की हाई सिक्योरिटी नहीं थी? उनके प्लेन क्रैश को चलो ठीक है, मैं साजिश नहीं बोल रहा, लेकिन एक गवर्नमेंट क्लैप्स तो है ना, एक सरकारी तंत्र की एक क्लैप्स है। सरकारी तंत्र के इतना जो राष्ट्राध्यक्ष तीन सेनाओं का जो अध्यक्ष होता है, उसकी भी अगर क्लैप्स हो जाए तो ये ब्याह शादियों में हेलीकॉप्टर लेके आते हैं, उनकी सिक्योरिटी कौन लेगा? तो सवाल ये था सरकार से, एक आम नागरिक के हैसियत से, एक विधायक के नाते क्यों पूछते हो मुझे? मैंने एक, एक आम हिंदुस्तान के नागरिक के हिसाब से एक एक सवाल खड़े किए हैं, तो उनका समाधान करें सरकार, मुझे खुशी होगी। उसका जवाब दें सरकार, मुझे खुशी होगी, हर हिंदुस्तानी को खुशी होगी।
और देखिए, आपने विधायक जी के बयान को सुना, विवादित बयान उन्होंने दिया, किस तरीके से उन्होंने शहादत पर सवाल खड़े कर दिए और संयोग इसे करार दिया कि जब भी चुनाव आते हैं देश के जवान शहीद हो जाते हैं। और ज्यादा जानकारी के साथ सहयोगी अशोक मेरे साथ जुड़ चुके हैं। अशोक, विधायक जी का बयान हमने सुन लिया है, साफ तौर पर उन्हें कोई गिल्ट नहीं अपने बयान का, कह रहे हैं कि मैं अपने बयान पर अडिग हूं। अशोक
जी
अशोक विधायक जी का बयान हमने सुनाया दर्शकों को, साफ तौर पर बोल रहे हैं कि मुझे अपने बयान से कोई शर्मिंदगी नहीं है और जो मैंने बयान दिया वो देश से तो मैंने बयान दिया, क्योंकि जब जब चुनाव आते हैं तब तब जब देश के जवान शहीद हो जाते हैं।
हाँ, देखिए, वीरेंद्र चौधरी का जो आज कहना था वो ये था कि मैंने वो जो बयान दिया है उस पर मैं अडिग हूँ और मैं ये सवाल पूछ रहा हूँ। वो ये कह रहे हैं कि विधायक के नाते ही नहीं, मैं आम नागरिक के रूप में इस तरीके का मैं सवाल पूछ रहा हूँ सरकार से। उन्होंने जो सी डी एस जो थे जनरल बिपिन रावत, उनका जो हेलीकॉप्टर जो क्रैश हुआ उस पर उन्होंने कहा कि भाई ये अजीब संयोग क्यों है। वो ये कहते हैं कि मेरे दिल में, दिमाग में ये चीज है, आम आदमी के दिमाग में, मैं हिंदुस्तान के आम नागरिक के होने के नाते ये सवाल पूछ रहा हूँ कि ये अजीब संयोग क्यों होते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि तीन बार ऐसे अजीब संयोग क्यों हुए और उसका पीछे उन्होंने लॉजिक दिए कि पुलवामा हमला हुआ, उसमें राष्ट्रभक्ति जगी और जो है बी जे पी को फायदा हुआ। उसके बाद में बिहार का जो है उन्होंने जो है उदाहरण दिया, कहा कि अठारह जो है वहां पे शहीद हुए, उसके बाद में वहां पे फायदा हुआ। और अब बिपिन रावत का जिस तरीके से हादसा हुआ उस पर भी उन्होंने ये कहा है कि ये आम नागरिक होने के नाते मैं पूछ रहा हूँ कि अजीब संयोग क्यों होता है। अब ये उस पर सवाल पर अडिग भी है, उनका कहीं भी ये नहीं कहना है कि भाई जो मैंने दिया, उनका ये कहना था कि इसको अजब तरीके से क्यों, अलग तरीके से क्यों लिया जा रहा है, इसको शहादत से उस तरीके से जोड़ के क्यों देखा जा रहा है।
हम्म
मैं सवाल पूछ रहा हूँ, उनका आम नागरिक का सवाल वो इसको करार दे रहे हैं। जी
बहुत शुक्रिया आपका अशोक, तमाम जानकारी इस खबर पर देने के लिए। तो आपने सुना विधायक जी का बयान और देखिए इस बयान पर अब कई तरह के सवाल भी खड़े हो रहे हैं।